तो आज मैं अपने programming experience से बताने जा रहा हूँ कि आप अपना कैसे custom form create कर सकते हैं जो stripe का होता है इसलिए यह भी मुझे भी ज़रूद पड़ी थी इसलिए मैंने यह code अपनी site में add किया हुआ है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ अपना experience share कर रहा हूँ तो ऐसे ही अगर आपको codes बगेरा चाहिए तो आप हमें comment कर सकते हैं कि like अगर आपको कोई भी problem होती है या आपको कभी भी problem होती है तो आप जरूर comment करें आपको वह code आपको provide किया जाएगा ठीक है तो यहां पर मैं अपना experience share करता रहता हूँ आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिगा and then bell icon जड़ दवा लीजिगा ठीक है तो देखिए मैं यहां पर इस form के बारे में बता देता हूँ कि यह form आप कैसे use कर सकते है basically code तो आपको मैं दे दूंगा description में होगा प इसके लिए एक संदीप and then like कोई आपका mobile number है तो आप mobile number pass कर सकते है and then आपका कोई भी like zip code है वो आप provide करते है ठीक है and then यह पी पूरा जो है authenticated है मतलब validation है इसके साथ अगर आप like मान के चलिए कोई गलत card number pass करते है तो देख सकते हैं your card number is invalid ठीक है यहां आप something मैंने visa डाला ह है तो यहां पर मेरे को visa का यहां पर उसने already symbol दे दिया ठीक है अगर आप यहां पर कोई और डालते हैं तो वह आप डाल सकते हैं ठीक है यहां पर आपको month provide करने and then 22 दे देता हूं क्योंकि मेरे जो है यह year जो है उसका greater than दूंगा ठीक है and then यहां पर हम 123 कोई CVC डाल सकते है ठीक है and then guys यहां से आप pay कर सकते हैं ठीक है अब देखिए pay करने के बाद आपको जो है जो developer होगा उसको समयना ज़रूरी आगे का जो process है देखिए मैंने क्या किया जैसे इस पर click होगा तो एक loader सो हो जाता है और यहां पर processing हो रही होते ठीक है अब यह क्या है यह मेरे को ए किया था backend में मैंने एक request send कि थी using Ajax and then वहां से payment का मैंने status चेक किया कि वह payment successful हुई है या नी तो उस case पर मैंने वहां से response गेती है अगर मेरी जो payment है अंसकसफुल होती तो मैंने उसे redirect करा दिया किसी और page पर अन्ने था मैं success पर redirect करा दिता था ठीक है तो यह token आपको कैसे मिल तो यह मैंने basically क्या क्या यह आपको जो code दिखा दे रहा है basically मैं यहाँ पर कुछ font awesome मैंने इसलिए उसकिया था जो की loader आपको दिखा दे रहा है कि user को ऐसा treat हो कि हमारी जो है जो payment है वो processing में है ठीक है अंदर हमने यहाँ पर jQuery use किया stripe की JS use किया देख सकते है यहाँ पर एक second की तरफ data को ले भी जा सकते हैं ठीक है using Ajax देखिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं यह मेरी basically एक stripe की जो आपको पता है यह आपको यहाँ पर मिल जाएगी आपके account में जो होगी basically मैं यहाँ पर अपनी provide नहीं करूंगा जो code होगा नीचे उसमें नहीं है तो मैंने testing के लिए अपनी यूज की हुए ठीक है अंदन यहाँ पर कुछ fonts बागे लगे हुए हैं जो की form में show हो रहे हैं आपको ठीक है और यहाँ पर आप अपने designer के help से या कोई आपका designer होगा उससे थोड़ी और इसकी CSS effect करवा सकते हैं तो मेरा basically यह जो motive था वो मेरा आपको यह थ चीक है तो यहाँ से आप changes कर सकते हैं यहाँ पर set outcome नाम का एक method बना होगा जो कि आपको दिखाए दे रहा है यहाँ पर आप दूसरी जगह देखें तो card पर जब change होगा अगर आप यहाँ पर कोई भी क्लिक कर रहा है तब तब यह call होगा यह methods and then मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर कुछ हमने validation भी लगा रही है जो कि आपको यहाँ पर दिखाए दे रही होगी जैसे form submit होता है तो उसमें check करेगा कि card holder name है भी या नहीं या मैंने यहाँ पर एक address जो है comment कर रखा है तो आप इसे comment करके आप अपने हिसाब से कर सकते हैं ठीक है इसकी नीचे को CSS है जो कि आप अपने हिसाब से set कर सकते हैं and then मेरा जो काम था वो basically developers को यह समझाना है method वाला तो देखिए हमने यहाँ पर success element ले रखा है जो कि आपको पता है कि यहाँ पर हमन अ यहाँ पर हमने आपने टोकन करा है जो कि generate कर रहा है तो यहाँ पर हमने क्या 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 है result.token है मतलब उसका घर टोकन है तो हम यहाँ पर क्या करा है FASPIN.so, जो की loader दिखाई देरा है, वो आपको वो खता हुआ, ठीक है and then हमने यहाँ पर क्या क्या है result को करा दिया, इ मैंने यहां पर क्या किया था यहां पर मैंने इन दोनों को हटा दिया था और मैंने यहां पर जो कि आपको यहां पर दिखाई दिया रहा है कि मैंने इस तरीगे से Ajax call की थी अगर मैं इसको comment करके आपको दिखाता हूं तो मैंने यहां पर एक HTTP request नाम का एक object होना यह था निव काड़ पर मैंने request request जो है send की थी with अपने token ID के साथ ठीक है जो कि token ID आपको यहाँ पर भी देखने को मिल लिए जो कि मैंने इसमें assign करा दी थी जो कि आपको यहाँ पर भी देखने को मिल लिए ठीक है and then guys यहाँ से मैंने redirect कराई और यहाँ से मैंने check किया कि मेरी payment successful हो जाती है तो मैंने success वाले पर कर दिया था and then cancel पर जाएगा ठीक है अगर यह कोई problem हो जाती है आपकी payment में तो cancel वाले पर चला जाएगा ठीक है तो यह code है basically आपको सुझ में आ चुका होगा basically जो काम था वो token का use करके आपको payment करना है ठीक है जो developer है डियाइनर इसको थोड़ा बहुत changes कर सकते हैं जो मेरी company में थी उसने भी डियाइनर ने changes किये थे and then आप भी अपने डियाइनर से करवा सकते हैं ठीक है तो यह था और यह code आपको description में मिल जाएगा जरूर check out करें so thank you हम यहाँ पर मिलते हैं next experience के साथ so चैनल को subscribe करना ना भूलें जिलते हम next tutorial में है